हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक भार्गव, bhargava class के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023-24। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक बात और कहना चाहेंगे कि यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। ठीक है, तो इसके अंदर हम जो है वो पहले देखेंगे थ्योरी वाला पार्ट। ठीक है, और इसका जो पीडीएफ है वो आपको bhargava classes के टेलीग्राम ग्रुप में जो है वो दे दिया गया है, तो वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद जो है ये वाला प्रश्न करेंगे। ठीक है, जितने भी प्रश्न है ये हम थोड़ी देर बात करते हैं, थोड़ा सा पहले इसका थ्योरी वाला पार्ट जो है वो देख लेते हैं, उसके बाद जो है वो ये करेंगे। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं इसके अंदर में क्या क्या है। ठीक, तो देखिए यहां पर जो है वो युवा मामले और खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घोषणा की है। तो आपको सबसे पहला पॉइंट तो यहां से ये मालूम होना चाहिए कि युवा मामले और खेल मंत्रालय के या खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घोषणा की है। ठीक है, इसके मंत्री कौन है? तो अनुराग सिंह ठाकुर है। ठीक, ये भी आपको याद रखना है। तो पहला पॉइंट ये हो गया। ठीक है, अब देखते हैं प्रमुख बिंदु इसके अंदर में। तो देखिए, भारत के राष्ट्रपति ने 9 जनवरी 2024 को पुरस्कार जो है वो प्रदान करेंगे। तो ये पुरस्कार जो है इन्होंने 9 जनवरी 2024 को प्रदान कर दिया है भारत की राष्ट्रपति ने। तो भारत की राष्ट्रपति कौन है अभी? तो द्रौपदी मुर्मू, ये भी आपको याद रखना है। ठीक, उसके दूसरा पॉइंट है कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023, जो कि सबसे बड़ा खेल पुरस्कार होता है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। ठीक है, इसका पहले नाम क्या हुआ करता था? तो इसका पहले नाम हुआ करता था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसको 2021 में जो है वो इसका नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। ठीक है, याद रखिएगा। अब 2023 में ये किसको दिया गया है? तो ये दिया गया है चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रंकी रेड्डी सात्विक साई राज को जो है वो ये दिया गया है। 9 जनवरी को ये पुरस्कार जो है इनको दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, याद रखिएगा। चलिए, खेल और खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए 26 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया। तो अब आपको याद रखना है कि 26 खिलाड़ियों को जो है वो अर्जुन पुरस्कार दिया गया है। ये भी एक इंपॉर्टेंट जो है वो डेटा है, तो याद रखिएगा 26 खिलाड़ियों को जो है वो क्या दिया गया, अर्जुन पुरस्कार। और जो है वो मेजर ध्यानचंद किसको दिया गया? तो चिराग चंद्र शेट्टी और रंकी रेड्डी सात्विक साई राज को दिया गया। ये दोनों जो है वो युगल बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। ठीक है, क्या है ये? बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं ये दोनों। ठीक है, ये भी याद रखना है आपको। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर एक मेन पॉइंट है, उसको याद रखिए, जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इस वर्ष इन पुरस्कारों के लिए बड़ी संख्या में आवेदन या नामांकन प्राप्त हुए थे, जिन पर सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर की अध्यक्षता वाली चयन समिति ने विचार किया। तो ये याद रखिएगा इनका नाम। ठीक है, समिति की सिफारिशों के आधार पर सरकार ने निम्नलिखित खिलाड़ियों, कोचों और संस्थाओं को पुरस्कार प्रदान करने का निर्णय लिया। अब इसमें सबसे पहला क्या है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जो कि सबसे बड़ा खेल रत्न पुरस्कार होता है। यह पुरस्कार टीम के प्रदर्शन के आधार पर सम्मान समान उपलब्धियां हासिल करने वाले दो खिलाड़ियों को प्रदान किया गया। किनको किनको, मैंने इनका नाम पहले ही आपको बता दिया है। इनका नाम है चिराग चंद्रशेखर शेट्टी, जो कि बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। उसी प्रकार रंकी रेड्डी, सात्विक साईराज, ये भी बैडमिंटन के खिलाड़ी है और ये दोनों जो है वो जोड़ी में खेलते हैं, युगल युगल जोड़ी जिसको बोलते हैं ना, ये उसमें खेलते हैं बैडमिंटन। और इन्होंने बहुत सारे जो है वो गोल्ड मेडल प्राप्त किए इस वर्ष में, ठीक है। और ये जो है वो पहले रैंकिंग में भी आ गए थे, जो कि विश्व रिकॉर्ड है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। चलिए दूसरा है खेल और खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए अर्जुन पुरस्कार 2023। तो अर्जुन पुरस्कार में जो है वो 26 खिलाड़ियों के नाम है। तो 26 खिलाड़ियों के नाम देखिएगा तो पहला है ओजस प्रवीण देवताले तीरंदाजी के लिए, सुश्री अदिति गोपीचंद स्वामी ये तीरंदाजी के लिए, फिर श्री शंकर एम ये व्यायाम के लिए, फिर है सुश्री पारुल चौधरी ये भी व्यायाम के लिए है, मोहम्मद हुसामुद्दीन ये मुक्केबाजी के लिए है, फिर आर वैशाली शतरंज के लिए, मोहम्मद शमी यह ये एक इंपॉर्टेंट नाम है, मोहम्मद शमी जो है क्रिकेट के लिए जिनको अर्जुन पुरस्कार दिया गया है, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा। अनुष अग्रवाल घुड़सवार के लिए, दिव्यकृति सिंह घुड़सवारी के लिए, फिर दीक्षा डांगर गोल्फ के लिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जाता है, ठीक है। कृष्ण बहादुर पाठक हॉकी, फिर है पुखराम बम हॉकी, उसी प्रकार पवन कुमार कबड्डी, रितु नेगी जो है वो कबड्डी, और नसरीन जो है वो खो खो, फिर है पिंकी लॉन कटोरे, ये याद रखिएगा। ऐश्वर्या प्रताप सिंह शूटिंग के लिए, उसी प्रकार ईशा सिंह जो है वो शूटिंग के लिए, हरिंदर पाल सिंह जो है वो स्क्वाश के लिए, ठीक है। मुखर्जी जो है वो टेबल टेनिस के लिए, सुनील कुमार जो है कुश्ती के लिए, सुश्री अंतिम जो है कुश्ती के लिए, उसी प्रकार जो है वो रोसिया रोसी बीना देवी जो है वो वुशु, वुशु एक खेल होता है, तलवारबाजी जो इसको कहा जाता है, ये उसके लिए दिया गया है, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद शीतल देवी जो है वो पैरा तीरंदाजी के लिए, अजय कुमार जो है वो ब्लाइंड क्रिकेट के लिए, और प्राची यादव जो है वो पैरा कैनोइंग के लिए, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, 26 लोगों को जो है वो अर्जुन पुरस्कार दिया गया है। उसी प्रकार देखिए खेलों में उत्कृष्ट प्रशिक्षकों के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। द्रोणाचार्य से ही नाम आप समझ रहे हैं कि ये जो है वो कोच हैं, ठीक है। तो ए जो है नियमित श्रेणी, जो कि नियमित कोच है, उनके लिए जो है वो आ, कोच के नाम और खेल यहाँ पर दिए गए हैं। तो ललित कुमार जो है वो कुश्ती के लिए, आर बी रमेश जो है वो शतरंज के लिए, महावीर प्रसाद सैनी जो है वो पैरा एथलेटिक्स के लिए, उसी प्रकार जो है वो शिवेंद्र सिंह हॉकी के लिए, और गणेश प्रभाकर जो है वो मलखम, ये एक इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। वो जो पोल के ऊपर चढ़ के जो गेम खेलते हैं ना, ये वो वाला है, ठीक है, लटक कर मलखम जिसको कहा जाता है। तो इनके बारे में याद रखिएगा। इन पांचों को जो है वो क्या दिया गया है, नियमित जो है श्रेणी के अंदर में कोच द्रोणाचार्य अवार्ड जो है वो दिया गया है। आजीवन श्रेणी लाइफ टाइम के लिए कोच अवार्ड किसको दिया गया है, तो जसकीरत सिंह को दिया गया है गोल्फ के लिए, भास्करन ई को दिया है कबड्डी के लिए, और जयंत कुमार को दिया है टेबल टेनिस के लिए। तो इनके नाम भी याद रखिएगा, ये लाइफ टाइम के लिए। उसी प्रकार खेलों और खेलों में आजीवन उपलब्धि के लिए ध्यानचंद पुरस्कार 2023 जो है वो दिया गया है। ये जो है वो आजीवन उपलब्धि के लिए दिया गया है, ठीक है, इनको भी याद रखिएगा। सुश्री मंजूषा कंवर बैडमिंटन के लिए, विनीत कुमार शर्मा हॉकी के लिए और कविता को कबड्डी के लिए, ठीक है। उसी प्रकार देखिए पांचवा जो है वो अवार्ड कौन सा होता है, मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी 2023। इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो आपके पूछे जाते हैं। तो गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर, ये जो है वो विश्वविद्यालय को दिया जाता है, तो गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर ओवरऑल विजेता विश्वविद्यालय है ये, ठीक है। उसी प्रकार लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब प्रथम उपविजेता है ये, और कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र द्वितीय उपविजेता है ये। तो इनको जो है वो अवार्ड दिया गया है मौलाना अब्दुल कलाम आजाद ट्रॉफी, ठीक है। उसके बाद छठवां जो है इसके अंदर में जो है वो कैटेगरी है वो है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023, ये दिया जाता है। देखिए किसको दिया गया, वर्ग है नवोदित युवा प्रतिभा की पहचान एवं पोषण के लिए जैन डीम्ड यूनिवर्सिटी बेंगलुरु को, ठीक। उसी प्रकार कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन देने के लिए उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेट लिमिटेड को जो है वो ये दिया गया है, ठीक। इतना जो है वो आपको याद रखना है। इस पीडीएफ को आप जो है वो प्राप्त कर सकते हैं bhargava class के टेलीग्राम ग्रुप से, ठीक है, वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए राष्ट्रीय खेल दिवस जो है वो भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस जो है प्रत्येक वर्ष जो है वो 29 अगस्त को मेजर ध्यानचंद की जयंती के दिन मनाया जाता है। 29 अगस्त को भारत के महान हॉकी प्लेयर मेजर ध्यानचंद का क्या हुआ था, जन्म हुआ था, और मेजर ध्यानचंद को जो है वो हॉकी का जादूगर कहा जाता है। तो ये पॉइंट को भी याद रखिएगा, ठीक है। तो ये जो हो गया, ये तो हो गया थ्योरी वाला पार्ट। अब इसके अंदर में कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं उनको भी जो है वो हम करेंगे, ठीक है। तो अभी तक आप लोगों ने देखा यहाँ पर थ्योरी वाला पार्ट, अब देखेंगे हम इसके अंदर में खेल के जो है एमसीक्यू। तो चलिए पहला एमसीक्यू है यहाँ पर कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा किस मंत्रालय के द्वारा की जाती है। तो अब आप लोग आसानी से बता सकते हैं कि कौन से मंत्रालय के द्वारा किया जा सकता, किया जाता है। शिक्षा मंत्रालय, आदिम जाति कल्याण विभाग, युवा कार्य और खेल मंत्रालय या नीति विभाग, किसके द्वारा किया जाता है इस जो है वो राष्ट्रीय खेलों खेल पुरस्कार का। तो यहां पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा युवा कार्य और खेल मंत्रालय के द्वारा जो है वो किया जाता है, जिसके अभी वर्तमान में जो है मंत्री कौन है, अनुराग सिंह ठाकुर। चलिए दूसरा प्रश्न है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं। अब बताना है आप लोगों को कि किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं। यदि आप लोगों को इनमें से किसी का भी एक आंसर मालूम हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिएगा, ठीक है। इसी में से जो है वो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं, तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति। और अभी हाल फिलहाल में राष्ट्रपति कौन है, तो कौन है, द्रौपदी मुर्मू, याद रखिएगा। इनके द्वारा जो है वो 9 जनवरी को 2023 को क्या दिया गया, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए गए। चलिए तीसरा है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 कब प्रदान किए गए। अब आपको बताना है कब जो है वो ये प्रदान किए गए। तो ये कब प्रदान किए गए, ये 9 जनवरी 2024 को जो है वो प्रदान किए गए हैं राष्ट्रपति के द्वारा, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चार पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 किसे दिया गया? तो किसे दिया गया, चिराग चंद्रशेखर रेड्डी सॉरी सेठी या रंकी रेड्डी, सात्विक साईराज, या दोनों को, या महेंद्र सिंह धोनी को? तो किसको दिया गया? तो दोनों को दिया गया। यहां पर आप इन दोनों की तस्वीर देख सकते हैं, इन दोनों को ये अवार्ड जो है वो दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ठीक है, 2023 इनको दिया गया है। चलिए इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो देखिए, यह अवार्ड जो है वो बैडमिंटन के दो खिलाड़ियों को दिया गया या दिया जाएगा, अभी दिया गया होगा, ठीक है, चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रंकी रेड्डी सात्विक साईराज, ये दो खिलाड़ी हैं जो कि दोनों बैडमिंटन खेलते हैं। इन दोनों को जो है वो ये अवार्ड जो है दिया गया है। इसे पिछले चार वर्ष में खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। मेजर ध्यानचंद अवार्ड किस लिए दिया जाता है? तो पिछले चार वर्षों के जो खेल होते हैं उसमें उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। इस पुरस्कार की स्थापना इक्यानवे बानवे मतलब उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में की गई थी, ये भी याद रखिएगा। 2021 में राजीव गांधी खेल रत्न के नाम को बदलकर यह नाम दिया गया था। कौन सा नाम? मेजर ध्यानचंद, ठीक है, याद रखिएगा। मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार जो है वो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम चेंज कर कर 2021 में यह किया गया था, ठीक है। इसकी पुरस्कार राशि जो है वो 25 लाख रुपए है। किसकी? मेजर ध्यानचंद पुरस्कार खेल रत्न पुरस्कार की राशि कितनी है? 25 लाख रुपए, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए देखिए, अब यहां पर थोड़ा सा इनके बारे में भी देख लेते हैं। तो भारतीय जोड़ी ने इस साल शानदार शानदार प्रदर्शन करते हुए मार्च में स्विस ओपन, ये पहला जीता इन लोगों ने गोल्ड, फिर जून में इन लोगों ने जीता इंडोनेशिया ओपन, फिर जुलाई में कोरिया ओपन, इन सभी में इनके गोल्ड हैं, ठीक है। भारतीय जोड़ी ने पिछले महीने हांगझाऊ में एशियन गेम्स में बैडमिंटन में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता और ये जीतकर इन्होंने क्या किया? इतिहास रचा। अप्रैल में बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप जीती, उसके बाद में चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी की जोड़ी इस अक्टूबर में बीडब्ल्यूएफ रैंकिंग में विश्व नंबर वन स्थान हासिल करने वाली इतिहास में पहली भारतीय युगल जोड़ी बनी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, मोस्ट आईएमपी है आप लोगों के लिए। ये क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछा जा सकता है, इन दोनों के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पांचवा प्रश्न है, अर्जुन पुरस्कार 2023 कितने खिलाड़ियों को दिया गया? अभी हम लोगों ने थ्योरी वाले पार्ट में देखा तो कितने खिलाड़ियों को दिया गया यह अर्जुन पुरस्कार? तो यह दिया गया 26 खिलाड़ियों को। कितने खिलाड़ियों को? 26 खिलाड़ियों को दिया गया। इसमें मैंने कहा था कि क्रिकेट से मोहम्मद शमी का नाम याद रखिएगा, उनसे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर छह है, भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? अब आपको बताना है कि भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, पद्म भूषण, अर्जुन अवार्ड, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा हो जाएगा भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, ठीक है, जो कि पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था, जिसको 2021 में चेंज कर कर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो है वो कर दिया गया। चलिए क्वेश्चन नंबर सात में जाइए। क्वेश्चन नंबर सात है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब की गई? यह पुराना नाम है, ये याद रखिएगा, जिसको 2021 में चेंज कर दिया गया है, ठीक है।
इसको 2021 में चेंज कर कर क्या किया गया? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये स्टार्ट किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमतौर पर प्रतिवर्ष कितने शिक्षकों को द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है? तो देखिए प्रतिवर्ष जो है वो आमतौर पर जो है वो पाँच प्रशिक्षकों को जो है वो क्या दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रथम बार किसे दिया गया? अब यहाँ पर जो है वो क्वेश्चन किस टाइप से भी बन सकता है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्रथम बार किसे दिया गया, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि 2021 तक जो है वो क्या था, ये राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, जो 2021 के बाद क्या हो गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो गया। तो प्रथम बार किसे दिया गया था? इनको आप यदि फोटो में देख रहे हैं तो जानते होंगे, इनका नाम है विश्वनाथन आनंद, जो कि शतरंज के खिलाड़ी हैं, इनको जो है पहली बार दिया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस, महेंद्र सिंह धोनी को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से किस वर्ष सम्मानित किया गया? देखिए यहाँ पर आप क्या आ गया, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसका नाम चेंज कर कर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया। तो ये देख सकते हैं आप, महेंद्र सिंह धोनी को राष्ट्रपति क्या दे रहे हैं, अवार्ड दे रहे हैं, ये दिया गया था इनको 2007 के अंदर में, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, महेंद्र सिंह धोनी को 2007 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था, उन्हें 2009 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? ये द्रोणाचार्य पुरस्कार है, द्रोणाचार्य पुरस्कार का मतलब क्या होता है, कोच को दिया जाता है, ठीक है। तो किस लिए दिया जाता है? कोच, तो खेल कूद के संबंधित से यह पुरस्कार दिया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? खेल के मैदान में उत्कृष्ट शिक्षकों को, क्रिकेट के मैदान में उत्कृष्ट शिक्षकों को, कॉलेज में उत्कृष्ट शिक्षकों को, या पढ़ाई के मामले में उत्कृष्ट शिक्षकों को? तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, खेल रत्न पुरस्कार में खेल, खेल के मैदान में उत्कृष्ट शिक्षकों को जो है ये दिया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब की गई? तो अर्जुन पुरस्कार जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पुरस्कार है। अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत जो है वो 1961 में किया गया। और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जिसका नाम जो है मेजर ध्यानचंद पुरस्कार हो गया, इसको कब किया गया? तो उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में, ठीक है। इक्यानवे बयानवे में जो है वो मेजर ध्यानचंद या राजीव गांधी खेल रत्न बोल सकते हैं। और अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत 1961 में की गई थी, ठीक है। देखिए यह पुरस्कार 1961 में पांच लाख रुपए नगद पुरस्कार, अर्जुन की कांस्य प्रतिमा और एक स्क्रॉल के साथ में शुरू किया गया था। और प्रत्येक वर्ष विभिन्न श्रेणियों के खिलाड़ियों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा यह प्रस्तुत किया जाता था। अब पुरस्कार की राशि कितनी हो गई है? पंद्रह लाख कर दी गई है। और राजीव गांधी खेल रत्न या मेजर ध्यानचंद में पच्चीस लाख, तो याद रखिएगा दोनों का जो है वो इनामी राशि हुई। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह, जिसको आप लोगों को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताना है कि मैरी कॉम को भारत सरकार ने किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया? कौन से वर्ष जो है वो मैरी कॉम को जो है वो ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया था?
ठीक है, ये आप लोगों को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर जरूर बताना है, इससे आपकी भी प्रैक्टिस होगी और आपको भी इसके बारे में मालूम पड़ेगा। ये वीडियो कैसा लगा वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताइएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।